हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? dreams motto में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं bhms first year ke liye जो इम्पोर्टेंट बुक्स हैं उनके बारे में। बहुत स्टूडेंट्स जो हैं उन्होंने कमेंट सेक्शन में इस डाउट को लेकर काफ़ी क्वेश्चंस पूछे हैं कि bhms first year ke liye कौन-कौन सी जो बुक्स हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो इस वीडियो में हम bhms first year ke liye जितनी भी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं और जो bhms first year का जो सिलेबस है उसके बारे में काफ़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, जिससे कंप्लीट जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में शेयर की गई है वो आपको मिल सके। बुक्स के बारे में जानने से पहले हम ये जान लेते हैं कि जो bhms first year है उसका जो सिलेबस है वो क्या है, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं जो bhms first year में आपको पढ़ने हैं। bhms first year के जो सब्जेक्ट की लिस्ट है उसमें सबसे पहले नंबर पर है एनाटॉमी। एनाटॉमी सब्जेक्ट के लिए जो सबसे बेस्ट बुक है, सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि जो एनाटॉमी सब्जेक्ट है वो आप मेडिकल फर्स्ट ईयर में सबसे पहली बार पढ़ते हैं। तो आप ऐसा ट्राई कर सकते हैं कि एनाटॉमी को समझने के लिए आपको सबसे पहले जो सब, सबसे बेसिक बुक है उससे स्टार्ट करना चाहिए। जो सबसे बेसिक बुक है वो है बीडीसी। इसके जो है वो चार वॉल्यूम है। इन चार वॉल्यूम में जो फर्स्ट ईयर का जो कंप्लीट सिलेबस है उसके बारे में डिस्कस किया गया है। एनाटॉमी के लिए और भी बेस्ट बुक्स हैं, लेकिन आपको सबसे पहले बीडीसी पढ़नी चाहिए, क्योंकि जो बीडीसी की जो लैंग्वेज है वो काफ़ी सिंपल है, इसे आसानी से समझा भी जा सकता है। एग्जाम पैटर्न से ये बुक जो है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एनाटॉमी के लिए जो और भी बेस्ट बुक है वो है ग्रेस एनाटॉमी। अगर आप एनाटॉमी के बारे में और पढ़ना चाहते हैं तो आप ग्रेस के एनाटॉमी पढ़ सकते हैं, ये काफ़ी बेसिक बुक है। ग्रेस एनाटॉमी जो है वो एनाटॉमी की काफ़ी एडवांस बुक है। इसे बाइबल ऑफ एनाटॉमी के नाम से भी जाना जाता है। सब्जेक्ट्स की जो लिस्ट है उसमें सेकंड नंबर पर है फिजियोलॉजी। फिजियोलॉजी जो सब्जेक्ट है वो मेडिकल स्टूडेंट्स को काफ़ी मतलब इजी भी लग सकता है, क्योंकि आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ में बायोलॉजी जो है उसे पढ़कर आए हैं, तो जितनी भी प्रोसेस हैं उनका सब एडवांस लेवल जो है उसको फिजियोलॉजी में डिस्कस किया गया है। अब क्वेश्चन ये है कि फिजियोलॉजी के लिए जो बेस्ट बुक्स हैं वो कौन-कौन सी हैं। फिजियोलॉजी के लिए आप ए के जैन की जो बुक है उसको प्रेफर कर सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छी बुक है और काफ़ी सिंपल लैंग्वेज जो है उसको डिस्कस किया गया है उस बुक में। ए के जैन की जो बुक है उसको आप जो पीजी एंट्रेंस एग्जाम है उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। ए के जैन की जो लैंग्वेज है वो काफ़ी सिंपल है, आसानी से इसको समझा जा सकता है। फिजियोलॉजी के लिए जो सबसे और भी इम्पोर्टेंट बुक है वो है सैम्यूलिंगम। सैम्यूलिंगम जो है वो एग्जाम पैटर्न से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सभी टॉपिक्स को आसान भाषा में उसमें डिस्कस किया गया है, जिसे अगर आप एग्ज़ाम के लिए पढ़ रहे हैं मतलब तो आप आसानी से उसको कवर कर सकते हैं सिलेबस इस बुक में। सब्जेक्ट की लिस्ट में जो तीसरे नंबर पर है वो है फार्मेसी। फार्मेसी सब्जेक्ट के लिए जो बेस्ट बुक है वो है मंडल एंड मंडल। इस बुक में homoeopathy का जो फर्स्ट ईयर का जितना भी फार्मेसी का सिलेबस है उसको डिस्कस किया गया है, जितनी भी प्रोसेसेस हैं, जो भी इम्पोर्टेंट बेसिक इंफॉर्मेशन है उसके बारे में सभी पूरी डिटेल में इसको डिस्कस किया गया है। मंडल एंड मंडल की जो बुक है फार्मेसी की, उसमें जितनी भी प्रोसेस हैं जो फर्स्ट ईयर से रिलेटेड हैं फार्मेसी की, जो भी इंफॉर्मेशन है, जितनी भी नई नई प्रोसेसेस के बारे में आपको जानना है, वो सभी जो है वो इस बुक में डिस्कस की गई हैं। नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से और एग्जाम पैटर्न से दोनों तरीके से ये बुक जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ईयर का जो भी फार्मेसी का सिलेबस है वो आपको इस बुक में कंप्लीट मिल जाएगा। एनाटॉमी, फिजियोलॉजी और फार्मेसी ये वो सब्जेक्ट हैं जिनके फर्स्ट ईयर में एग्जाम्स होते हैं। homoeopathy में फर्स्ट ईयर में इन तीन सब्जेक्ट्स के अलावा दो और सब्जेक्ट्स हैं जिनके इन तीन सब्जेक्ट्स के एग्ज़ाम होते हैं, उन दो सब्जेक्ट जो हैं उनके एग्ज़ाम नहीं होते हैं, पर उनको पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। वो दो सब्जेक्ट कौन से हैं? तो उसमें सबसे पहले नंबर पर है मटेरिया मेडिका। हालांकि फर्स्ट ईयर में जो मटेरिया मेडिका का जो एग्ज़ाम है वो नहीं होता है, लेकिन फिर भी आपको पढ़नी चाहिए, जिससे आपको मटेरिया मेडिका की जो बेसिक नॉलेज है उसके बारे में पता चलेगा। मटेरिया मेडिका सब्जेक्ट्स के लिए जो बेसिक बुक हैं जो आपको प्रेफर करनी चाहिए, उनमें सबसे पहले नंबर पर है एलेंस की नोट। एलेंस की नोट में जो भी मेडिसिन्स हैं homoeopathy की, उनके बारे में जो इम्पॉर्टेंट जो उनका इंट्रोडक्शन है वो दिया गया है। उसमें इम्पॉर्टेंट जितनी भी मतलब इंफॉर्मेशंस हैं किसी भी मेडिसिन के बारे में वो बताई गई हैं। और जो एलेंस की नोट है उसको आप जो पीजी एंट्रेंस एग्जाम है उसके लिए भी प्रेफर कर सकते हैं। सेकंड बुक जो मटेरिया मेडिका के लिए आप प्रेफर कर सकते हैं वो डॉक्टर बोरिक की जो मटेरिया मेडिका है वो, इसमें जो इंट्रोडक्शन दिया गया है किसी भी मेडिसिन का वो काफ़ी सही दिया गया है, जिससे अगर आप सिर्फ इंट्रोडक्शन भी पढ़ लेते हैं तो आपकी जो मेडिसिन है वो काफ़ी कंप्लीट हो जाएगी। यानी इंट्रोडक्शन से ही आप जो मेडिसिन का जो कंप्लीट नॉलेज है उसके बारे में आपको पता चल जाएगा। मटेरिया मेडिका के लिए जो आप एक और इम्पॉर्टेंट बुक जो है उसको प्रेफर कर सकते हैं वो है डॉक्टर एस के दुबे सर की बुक। ये बुक जो है वो इसमें मेडिसिन के बारे में का जो ये एक टाइप की मतलब ऐसा कह सकते हैं कि सभी बुक्स का एक कलेक्शन है जिसमें सभी बुक्स के जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उनके बारे में डिस्कस किया गया है। आप इसको एग्ज़ाम के लिए काफ़ी प्रेफर कर सकते हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो बुक है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सब्जेक्ट की लिस्ट में जो फिफ्थ नंबर पर है वो है Organon of medicine. First year में ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन का जो एग्ज़ाम, हालांकि फर्स्ट ईयर में जो ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन है उसका जो एग्ज़ाम है उसको कंडक्ट नहीं कराया जाता है, लेकिन फिर भी आपको नॉलेज के लिए इसको ज़रूर पढ़नी चाहिए। ऑर्गेनन के लिए जो इम्पॉर्टेंट बुक है वो है ए के दास। ए के दास के तीन वॉल्यूम हैं जिनमें जो ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन है उसको डिस्कस किया गया है। इसकी जो लैंग्वेज है इस बुक की वो काफ़ी बेसिक, तो आप आसानी से इसको समझ सकते हैं। जितने भी जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन की, जो भी प्रिंसिपल्स हैं उनको आप आसानी से समझ सकते हैं इस बुक से। सेकंड जो बुक है ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन की जो आप प्रेफर कर सकते हैं वो है हैनीमैन सर की ऑर्गन ऑर्गेनोन। हैनीमैन सर की ऑर्गेनन जिसको जिसमें फिफ्थ और सिक्स्थ जो एडिशन है ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन का उसको डिस्कस किया गया है, जिसको ट्रांसलेट किया गया है डजन ने। ये वो सभी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जिनको आप bhms first year में प्रेफर कर सकते हैं। ये बुक जो है वो ना सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, बल्कि आप नॉलेज भी इनमें काफ़ी सही दी गई है। मैं आपको एक बार फिर बता दूं कि bhms first year में सिर्फ एनाटॉमी, फिजियोलॉजी और फार्मेसी का जो एग्ज़ाम है उसको कंडक्ट कराया जाता है। ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन और मटेरिया मेडिका का एग्ज़ाम जो है वो फर्स्ट ईयर में कंडक्ट नहीं कराया जाता है। होप सो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो, और अगर bhms first year या bhms या bhms first year के सिलेबस या फिर सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो कमेंट में ज़रूर पूछें। Thank you so much for watching.